हे गाइस, चलिए आज बनाते हैं गर्मियों से राहत देने वाली ठंडी ठंडी कूल कूल ऐसी Icecream की रेसिपी, या आप जिसे ऑरेंज कुल्फी या Orange Icecream kulfi भी कह सकते हैं। तो इसे बनाना एकदम आसान है। इसे हम मोल्ड के साथ भी बनाएंगे और बिना मोल्ड का भी बनाएंगे, बिल्कुल natural shell के साथ। तो देखिए दिखने में बहुत ही डिलीशियस लग रही है और जब आप इसे खाएंगे ना तो बार-बार ज़रूर बनाएंगे। एकदम परफेक्ट वैसे ही बनेगी जैसे कि मार्केट में बनती है। सो देखिए यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध उबालने के लिए रख दिया था। रिड्यूस होने के बाद दूध आधे से भी कम इस तरह से बच गया है। मतलब हमें दूध को है ना थ्री फोर्थ होने तक रिड्यूस करना है और इस तरह से गाढ़ा होने के बाद हम अब गैस को थोड़ा सा लो पर कर देते हैं। देन हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो जितना मीठा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर दीजिए। तो लगभग मैंने इसमें हाफ कप चीनी ऐड कर दी है। चीनी को दूध के साथ अच्छे से डिज़ोल्व होने देंगे। देन हमें इसमें ऐड करने हैं ढेर सारे काजू, पिस्ता और बादाम के कतरन, मतलब जो भी ड्राई फ्रूट आप इसमें यूज़ करना चाहते हैं उसके कतरन डाल दीजिए। दो तीन मिनट तक इसमें उबाल आने देते हैं। देन हमें गैस को कर देना है बंद और अब हमें इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जब ये जो रिलीज हुआ दूध है ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे इमल्शन। तो नेचुरल हम संतरे का यूज़ यहाँ पर कर ही रहे हैं, लेकिन फ्लेवर और कलर के लिए मैं इसमें ऑरेंज इमल्शन का यूज़ कर रही हूँ। जस्ट कुछ बूंदे इसमें इमल्शन की डाल देते हैं। अच्छा सा इसे मिक्सअप कर लेंगे, हल्का सा ऑरेंज कलर भी आ जाएगा और बढ़िया सा फ्लेवर भी आ जाएगा। देखिए हमारा जो दूध है ना बिल्कुल गाढ़ा हो चुका था। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ ऑरेंज। दो ऑरेंज लिए हैं मैंने मीडियम साइज़ के। इसका जो टॉप वाला पार्ट है इस तरह से कट कर देंगे। अब कट करने के बाद हमें क्या करना है, इसके अंदर जो पल्प है उसे हमें निकाल देना है। तो किसी चम्मच या कोई भी आप चाकू का यूज़ करके इसका जो पल्प है उसे रिमूव कर दीजिए। मतलब हमें है ना इस संतरे को अंदर से बिल्कुल हॉलो टेक्सचर में लाना है, मतलब अंदर से बिल्कुल खोखला बनाना है। इसके बीज, इसका पल्प, इसका जूस सब कुछ हमें निकाल देना है। चलिए इतना काम कर रहे हैं हम, तब तक एक रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के ऑल बटन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि इस तरह से जो कुछ भी मैं interesting डिलीशियस रेसिपीज़ आपके लिए share करती हूँ उसके नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच जाएंगे। रेसिपी को लाइक और share तो करना ही है, साथ ही साथ एक प्यारा सा comment भी किया करिए, क्योंकि आपके कमेंट्स है ना मुझे पढ़ने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है दोस्तों। चलिए पूरा पल्प हमने निकाल दिया है, बीज को अब हमें हटा देना है।
बीज हटाने के बाद इसके थोड़े बहुत जो छिलके हैं उसे भी रिमूव कर देंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से बीज और इसके छिलके निकालना है। जस्ट हमें इसका जूस और अंदर का जो पल्प होता है ना, उसका यूज़ करना है आगे की प्रोसीजर के लिए। अब देखिए इसके छिलके, इसके बीज सभी हमने रिमूव कर दिए हैं और अब हमें क्या करना है, इसके पल्प समेत जो जूस हमने निकाला है उसे डाल देते हैं इस दूध वाले मिक्सचर के अंदर। इसे अच्छे से चलाना है और बस अब हमें इसे पोर करना है इस हॉलोइंग टेक्सचर वाले ऑरेंज शेल के अंदर। तो इस ऑरेंज शेल को हमें पूरी तरह से भरना है, उसी तरह से जैसे कि हम किसी मोल्ड में भरते हैं। दोनों ऑरेंज शेल भरने के बाद मैं इसे सिंपली जो हमारे घर में कुल्फ़ी के मोल्ड अवेलेबल होते हैं उसमें भी बचा हुआ जो मिश्रण है उसे फिलअप करूँगी। और देन हमें इसे फ्रीजर में रखना है करीबन सात से आठ घंटों के लिए, ताकि ये जो Icecream कुल्फ़ी है अच्छे से सेट हो जाएगी। इस ऑरेंज कुल्फ़ी को अगर आप एक बार बनाएंगे ना तो बार बार डिमांड होगी इसे बनाने की। बहुत ही डिलीशियस दिखती है और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार लगती है। चलिए अब मोल्ड के ऊपर इस तरह से सिल्वर फॉइल और एक रबर लगा देते हैं। इसके अंदर थोड़ा सा होल बनाकर मैं इसमें एक Icecream की स्टिक भी इस तरह से इंसर्ट कर दूंगी। जो दोनों ऑरेंज शेल हमने फिलअप करे हैं कुल्फ़ी के मिश्रण से, उसे भी इस तरह से सिल्वर फॉइल लगाकर इसके ऊपर हमें रबर को लगा देना है ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी बर्फ़ जमने ना पाए। और बस अब इसे रख देना है फ्रीज़र के अंदर करीबन सात से आठ घंटों के लिए। सात आठ घंटों बाद आप देख पाएंगे हमारी जो कुल्फ़ी है ना बिल्कुल बढ़िया से सेट हो गई है। चलिए फ्रीज़र में से मैंने इसे निकाल लिया है। तो अब इसका जो सिल्वर फॉइल है ना इसे निकाल देंगे। Icecream कुल्फ़ी बहुत ही बढ़िया सी सेट हो गई है। दूध को जितना बढ़िया सा गाढ़ा करेंगे उतनी ही हमारी Icecream कुल्फ़ी टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगेगी और अच्छे से जमकर तैयार हो जाएगी। सो देखिए अब इसे चाकू से इस तरह से चार पार्ट में कट कर लेंगे। और क्या बताऊं दोस्तों, इसे कट करते समय मुझे बहुत ही ऑसम फील हो रहा है। बहुत ही सॉफ्ट बनी है, इसमें बिल्कुल भी आइस जो है जम नहीं पाया है, इसलिए खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। और ये जो मोल्ड वाली है ना, इसे भी मैं आपको डिमोल्ड करके दिखाऊंगी। तो इस orange Icecream kulfi को आप भी ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बहुत ज़्यादा गारंटी है कि एक बार इसे ट्राई करने के बाद आप इसे बार-बार ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि बनाने में आसान भी है, टेस्टी भी उतनी है, दिखने में अट्रैक्टिव भी बहुत है और मार्केट से ख़रीद कर लाने की ज़रूरत भी नहीं है। बहुत ही कम खर्चे में आप इस तरह से मार्केट वाली Icecream कुल्फ़ी घर पर बना सकते हैं।
तो तड़कती भड़कती गर्मियों में ठंडा ठंडा एहसास दिलाने के लिए इस Icecream कुल्फ़ी को ज़रूर ट्राई करिए। फिर से मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।